हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले SKK vs GHG full stats plus info, यानी कि स्टेडिंजा कवन क्रिकेटी वर्सेस जिम हेल्सनिकी जिमखाना के बीच में जो आज आपको मैच खेला जाएगा from the Finnish Premier League. आज आपको सेकंड मैच खेला जाता दिखेगा, उसकी बात करेंगे पूरी डिटेल में। आपको सारा यहाँ पे स्क्वाड के जितने भी प्लेयर हैं, 24 प्लेयर आज गिवन है, सबके बारे में बताऊंगा। कौन क्या कर सकता है, कौन राइट आर्म स्पिन डालता है, कौन लेग स्पिन डालता है, कौन फास्ट बॉलिंग करता है और कौन कितने नंबर पे आने वाला है। काफ़ी रिसर्च की, आपको काफ़ी मदद मिल जाएगी। वीडियो को पूरा देखना, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनाने वाला हूँ, जल्दी जल्दी सब बता रहा हूँ, आपको मज़ा आएगा क्योंकि इंटरेस्टिंग वीडियो है। 58,900 लोग जुड़ चुके हैं, आपने टेलीग्राम पे जुड़ जाना है। 59,000 लोग मान के चलो आपके आने तक जुड़ चुके होंगे। सर्च करो cric11forecast, ये जब आप जाके सर्च करोगे विदाउट स्पेस आपको चैनल दिख जाएगा, धोनी जी दिख जाएंगे, आपने ज्वाइन कर लेना है। देख के आना, इसके अलावा कोई और चैनल मेरा नहीं है। 58,900 यानी 59,000 के करीब मान के चलो आपके आने तक हो सकता है हो चुके हों। अच्छा, वेन्यू जो रहेगा Kerava national cricket ground KNGC, जो केरावा एक छोटी सी शहर है, टाउन है फिनलैंड में, वहाँ पे ही सारे मैचेस हो रहे हैं और इनका मेन स्टेडियम है वहाँ पे। आर्टिफिशियल पिच यूज़ करी जा रही है, पिच एक्सपेक्टेड है न्यूट्रल होगी। कल मेरे को एक्सपेक्टेशन थी थोड़ी स्विंग होगी क्योंकि कूल कंडीशंस थे, स्विंग हुई भी। अगर आपने सैयद की बॉलिंग देखी थी तो, बट उनको ओवर ही दो मिले और जो मैक्सिमम ओवर्स थे वो स्पिनर से करवाए गए, जिस वजह से विकटें भी स्पिनर्स को ही मिली। अच्छा, अगर आप देखोगे SKK स्टाडिंजा करवान क्रिकेटी के बारे में, तो इन्होंने अभी तक 14 मैचेस खेले हैं। इन 14 मैचेस में ये 9 मैच जीते हैं और 5 मैच इन्होंने लॉस भी किए हैं। लास्ट टाइम ये सेकंड रैंक पे आए थे टेबल में 8 में से, यानी कि मतलब एकदम इनका आईपीएल वाला फॉर्मेट है, दो बार टीम्स खेलती हैं आपस में, आठ सात सात मैच होते, मतलब टोटल 14 मैच होते हैं और दो बार ये खेलती है 7 टीम से। और उसके बाद इनका क्वालिफायर होता है, एलिमिनेटर होता है, जैसे एकदम हमारा सिस्टम है वैसे ही। और ये एकदम क्वालिफायर 2 में नॉकआउट हो गई थी। उसके अलावा अगर आप देखोगे जीएससी ये जीती थी 14 में से सिर्फ 5 और टेबल पे इसकी 6 पोजीशन रही थी। इससे क्लियरली आपको दिख रहा है SK की थोड़ी सी टीम स्ट्रॉन्ग है। हालांकि यहाँ पे आपको बता दूं, अगर हेड टू हेड भी लास्ट देखोगे उसमें भी बुरी तरह हरा दिया था SKK ने GHG को। तो इसके हिसाब से ये पे SKK ही आपको जीतती दिख रही है। इसके अलावा एक और मैच हुआ था, I think वो भी SKK ही जीती थी। अच्छा, इस मैच में स्टार्स कौन रहे थे इनके? इनके स्टार्स रहे थे पी सहारन 2 विकेटों के साथ, पी गलागर 49 रन, डब्ल्यू राजा 2 विकेटें और ए आर्मिटेज 3 विकेटें। ए आर्मिटेज आपको बता दूं फिनलैंड के कोच भी हैं, जहां की ये लीग है उसकी जो नेशनल टीम है उसके कोच भी हैं, तो ध्यान रखिएगा। ये हर चीज़ मैं आपको नीचे बताने वाला हूँ। अभी हम SKK की बात करेंगे एकदम डिटेल में, जो कि आज मेरे हिसाब से स्ट्रॉन्ग टीम है। आपको इसके 5 से 6 प्लेयर मिनिमम लेके चलने हैं, 6 आप चाहो 7 लो, 6 तो लेकर जाना ही है। अच्छा, अगर मैं बताऊं इनके लिए ओपनिंग कर रहे हैं नेथन कॉलिंस, जो कि पार्ट टाइम लेग स्पिन डाल लेते हैं। ये आपको बल्लेबाजी क्रम देखने को मिलेगा और 12 मेंबर का स्क्वाड है जिसमें एंड्रयू आर्मिटेज मुझे लगता है शायद हो सकता है बेंच पे बैठे हैं, लेकिन खेलते हैं तो अच्छे खासे प्लेयर हैं, विकेटें निकाल सकते हैं, एक एक मैच में दो दो तीन तीन विकेटें भी निकाल सकते हैं। ये एक बार आप क्रम देख लोगे, ये मैं सारी चीज़ें आपको नीचे एक्सप्लेन करने ही वाला हूँ, तो वरी ना करें।
चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे इनके लिए जो एक बहुत अटैकिंग प्लेयर है और रिसेंटली जो टी टेन हुआ था, टी टेन सीरीज हुई थी फिनलैंड में, उस पर बहुत तगड़ा खेले थे, अरीब अब्दुल कुआदिर। ये इंटरनेशनली भी इनके लिए खेल चुके हैं, आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे। दो मैच में दो रन ही किए इंटरनेशनल लेवल पे, लेकिन अगर आप लास्ट टाइम का finnish premier league का देखोगे बिल्कुल खराब स्टैट्स है, छः मैच में फोर्टी एट रन। बट उसके अलावा भी इन्होंने मैचेस खेले थे। ऑफकोर्स सिर्फ एक ही लीग नहीं होती वहाँ पे टी ट्वेंटी की, जो बाकी के टी ट्वेंटी थे पंद्रह मैच में टू फोर्टी फोर रन और हाईएस्ट भी है नाइन्टी थ्री, बीस की एवरेज, स्ट्राइक रेट अच्छा, इंटरनेशनल प्लेयर है और ओडीडी में इनका अच्छा रिकॉर्ड था, टी टेन में अच्छा रिकॉर्ड था, एक हार्ड हिटर कंसीडर है, इस रिकॉर्ड पे मत जाइएगा, अच्छे विकेट कीपर हैं। कैजर सिद्दीकी की बात करेंगे अब। कैजर सिद्दीकी इनके लिए एक राइट हैंड बल्लेबाज है और ऑफ स्पिन है और लास्ट ईयर टीम के लिए अच्छा परफॉर्म किया था। तेरह मैचेस में 94 रन तो ठीक है, लेकिन तेरह मैच में ग्यारह विकेटें भी निकाली थी छत्तीस ओवर डालकर, और टीम के लिए काफ़ी हद तक मेन स्पिन बॉलर का काम कर सकते हैं। फिर आते हैं इनके सबसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी और सबसे वेल नोन खिलाड़ी, जो कि आई थिंक फिनलैंड के कैप्टन भी हैं, जो नेशनल टीम है इनकी, नेथन कॉलिंस इनका नाम है, राइट हैंड बल्लेबाज है, पार्ट टाइम लेग स्पिन करते हैं, ज़्यादा नहीं करते, लेकिन इनका इंटरनेशनल रिकॉर्ड देखोगे पांच मैच में 151 रन, हाईएस्ट 56, एवरेज 30, दो फिफ्टी से स्ट्राइक रेट ठीक ठाक है। और अगर आप देखोगे इनके ये फोर्स भी इसने दस लगाए और अगर देखोगे लास्ट ईयर ये अपनी टीम का टॉप स्कोरर था और पूरी finnish premier league का भी टॉप स्कोरर था सेकंड नंबर पे। कल अहाद कुरैशी के बारे में बताया था वो फर्स्ट थे, तो ये सेकंड थे, ये देख के चलना। 16 मैच में 419 run, well regarded as a very, मतलब कह सकते हो बेस्ट बैट्समैन फ्रॉम फिनलैंड, तो इसको मिस नहीं करना दोस्त। और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी ट्राई कर सकते हो, अच्छा प्लेयर है। पीटर गलागर ये भी इंटरनेशनल प्लेयर हैं, ये फिनलैंड से खेल चुके हैं, तीन मैच में तिरासी रन, छत्तीस की एवरेज है, माफ़ कीजिएगा सत्ताईस की एवरेज है, छत्तीस का हाईएस्ट स्कोर है, स्ट्राइक रेट एक सौ बाईस और चौके छः हैं, छक्के पाँच, यानी छक्के लगा सकते हैं तगड़े। और लास्ट ईयर का रिकॉर्ड देखोगे फोर्टीन मैच में टू सिक्सटी फोर रन, पूरे finnish premier league में देखोगे नाइन्थ रन स्कोरर थे ये, और अपनी टीम के लिए थर्ड हाईएस्ट स्कोरर थे, रन टू सिक्सटी फोर किए थे, अच्छे खासे प्लेयर हैं, इनको भी मिस नहीं करना है। कभी कभी ये विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं, हालांकि ज़्यादा आप उन पे विकेट कीपिंग का ना करें क्योंकि यहाँ पे पहले ही विकेट कीपर मौजूद हैं अरीब अब्दुल कुआदिर। अगर अरीब नहीं खेलेंगे तो यहाँ पे विकेट कीपिंग आपको पीटर गलागर करते दिख जाएंगे। सेकंड हाईएस्ट स्कोरर इस टीम का कौन रहा था? मैंने आपको फर्स्ट और थर्ड बता दिया, तो सेकंड हाईएस्ट स्कोरर रहे थे मिर्जा जीशन भाई। फोर्टीन मैचेस में एक ही बार इन्होंने बॉलिंग करी थी और उस मैच में इन्होंने दो ओवर डाले थे और एक विकेट इन्होंने निकाल ली थी। तो मिर्जा जीशन बैग का टोटल रिकॉर्ड देखोगे बल्लेबाजी में बहुत अच्छे, फोर्टीन मैच में two eighty seven, highest ninety two not out जो इन्होंने इकसठ गेंद में किया था, एवरेज बाईस, स्ट्राइक रेट एक सौ उन्नीस, फिफ्टीज़ एक, और वही है ये नाइन्टी टू जो इनकी फिफ्टी रही थी। विकेट टेकिंग कम एबिलिटी है, लेकिन फोर्टीन मैच में एक बार जरूर ओवर किए हैं इन्होंने और टीम के सेकंड हाईएस्ट स्कोरर रहे थे। दोस्तों अब हम बात करेंगे जेक गुडविन की। जेक गुडविन एक राइट हैंड बल्लेबाज है, राइट आर्म मीडियम है। लास्ट ईयर इनका रिकॉर्ड ठीक ही रहा था, चार मैच में इन्होंने सिर्फ तेरह रन किए थे और उसमें पांच ओवर डाले थे, एक विकेट लिया था। लेकिन अगर आप इनका ओडीडी रिकॉर्ड देखोगे काफ़ी बढ़िया है, तीन मैच में एक सौ दस रन, स्ट्राइक रेट एक, स्ट्राइक रेट सेवेंटी सिक्स, फिफ्टी एक है और विकटें दो हैं। तो ये देखकर चलोगे तो ठीक ठाक रिकॉर्ड है, हालांकि आपको ऑलराउंडर कैटेगरी में मिलेंगे और काफ़ी लोगों ने सिलेक्ट किया है।
आतिफ रशीद जिनका सिलेक्शन काम है, मेरे हिसाब से एक इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकते हैं। पंद्रह मैच में तीन सौ बत्तीस रन भैया, अच्छे स्कोर है, एवरेज थर्टी थ्री, फिफ्टी फोर। अच्छे आपको ऑलराउंडर दिख रहे हैं, चौके भी लगाए हैं बाईस और छक्के भी लगाए हैं बाईस, साथ साथ पंद्रह मैच में दस विकेटें ली हैं, ओवर भी डालते हैं, अच्छे प्लेयर हैं, आपको काफ़ी अच्छा करता दिख सकते हैं। और यहाँ पे आपको बता दूं मनोज थवायो गाराजा, ये एक राइट हैंड बल्लेबाज है, ऑफ स्पिन गेंदबाजी करते हैं, ग्यारह मैच में छब्बीस रन इन्होंने किए हैं। साथ ही हाईएस्ट स्कोर देखोगे इनका पंद्रह है, कुछ खास नहीं है, लेकिन अगर आप देखोगे इन्होंने ओवर भी उतने कुछ खास नहीं किए, ग्यारह मैच में केवल चार बारी इन्होंने बॉलिंग करी थी, लेकिन जब जब करी थी तो पूरे ओवर तीन से चार डाल ही देते थे। दोस्तों इनके बारे में आपको बता दूं, इनको लास्ट टाइम बॉलिंग इसलिए नहीं मिलती थी क्योंकि टीम में काफ़ी स्पिनर्स थे और, और भी बॉलर्स थे, बट इस बार मुझे लगता है इनको हो सकता है थोड़ी ज़्यादा बॉलिंग का मौका मिले। वही मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, अब हो सकता है ये सपोर्टिंग स्पिन का काम करे टीम के लिए और आपको दो तीन ओवर करता दिख जाए। क्लब के लिए इसका बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, जहाँ इसने आठ मैचों में पाँच विकेटें ली ही हैं, साथ में बल्लेबाजी से भी थर्टी एट एवरेज है। क्लब क्या हुआ भैया, क्लब आप क्या के चलो, इनके क्लब होते हैं, उसके बाद ये आगे की टीम्स में जाते हैं, उन क्लब मैचेस में इसने बहुत अच्छा किया है। विकास राजा की बात करूं तो भैया बहुत तगड़े फास्ट बॉलर है, मैं इनकी हाईलाइट्स देखी है, बहुत टॉल बॉलर है और काफ़ी हद तक आपको ये डेथ पे गेंदबाजी करते दिखेंगे। मैंने ये लिखा हुआ है most likely to bowl in death. International experience भी है, एक ही गेम खेली है उसमें कुछ किया नहीं था इन्होंने, लेकिन ये इंटरनेशनल के लिए जा चुके हैं, इससे पता लगता है अच्छे प्लेयर हैं। लास्ट ईयर अपनी टीम के हाईएस्ट विकेट टेकर थे, इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई करें। फोर्टीन मैच में तिरसठ रन, लेकिन सोलह विकेटें और ओवर देखो पूरे पूरे डाल सकते हैं। सेम चीज़ नीरव शाह की, ये अपनी टीम के सेकंड हाईएस्ट थे विकेट टेकर, ये भी अच्छे हैं। अगर आप देखोगे फोर्टीन में सिक्सटीन राजा ने ली तो इन्होंने बारह में फिफ्टीन ली, मतलब ऑन एवरेज वगैरह में आप देखोगे नीरव शाह ज़्यादा आ गए हैं, तो ये दोनों प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छा और स्मॉल लीग में भी। यथुनाथन विजय रत्नम, ये एक प्लेयर है जो दस मैच में ग्यारह विकेटें निकाल चुके हैं, ये भी राइट हैंड बल्लेबाज और राइट हैंड मीडियम डालते हैं और बो, बॉलिंग करते हैं शॉर्ट रनअप से, एकदम छोटे रनअप से ये गेंदबाजी करते हैं। आप आप खुद देख लेना, आज आपको करते दिख जाएंगे। फिर वही प्लेयर जो मैंने आपको बताया था, मेरे हिसाब से ये फिनलैंड के कोच भी हैं, एंड्रयू आर्मिटेज ही है फिनलैंड के कोच का नाम, तो यही होने चाहिए। और पांच मैच में पांच विकेटें हैं इनकी, ओवर इन्होंने सात किया, लेकिन अगर आप देखोगे ओडीटी वगैरह में काफ़ी बॉलिंग करी है और काफ़ी हाईली रिगार्डेड प्लेयर हैं और आपको विकेटें निकालते दिख सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है इन दोनों में से किसी एक को, यानी कि यहाँ पे इन दोनों में से किसी एक को बिठाया जा सकता है। दोस्तों अगर आप अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े, आपको एक रिमाइंडर दे रहा हूँ, फिफ्टी नाइन थाउजेंड लोग आपके आने तक आप मान के चलो जुड़ चुके होंगे। cric11forecast सर्च कर लेना, जब आप ये सर्च करोगे विदाउट स्पेस तब आपको चैनल दिख जाएगा। मैं टीम के साथ साथ आपको दिखाऊंगा, तो आज जरूर जाना, भूलना नहीं है। एक चैनल पे सब्सक्राइब कर देना अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, और ताकि मेरी आने वाली नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे और आपको कोई भी मैं वीडियो डालूँ तो पता लगता रहे।
जैसे मैंने आपको बताया था, इनका जो टोटल मैचेस है फोर्टीन थे, जिसमें से केवल ये पाँच जीती और टेबल पोजीशन सिक्स रही थी। बल्लेबाजी क्रम आप इनका देख सकते हो, आपको कुल ये ग्यारह खिलाड़ी देखने को मिलने चाहिए इनके क्रम में। और क्या ये बॉलिंग करते हैं मैंने लिखा भी हुआ है, नीचे भी मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। बेंच पे आपको नोमन राजा देखने को मिल सकते हैं। भैया इनके सारे प्लेयर्स के स्टैट्स बताऊंगा, लेकिन नोमन राजा का कोई स्टैट नहीं मिला है, कुछ बताऊंगा नीचे आपको, उसका ध्यान रखिएगा। अगर हम देखें इनके लिए जो विकेट कीपिंग कर रहे हैं वो है सिमरनजीत बराड़ा, और वही इनके लास्ट ईयर टॉप स्कोरर थे, यानी कि जो दोनों विकेट कीपर आज आपको दिख रहे हैं दोनों अच्छे हैं। फोर्टीन मैच में इन्होंने दो सौ इकतीस रन किए थे, हाईएस्ट इनका फोर्टी नाइन not out था। लगभग नंबर तीन पे आपको बल्लेबाजी करते दिख सकते हैं, लेकिन कुछ मैचेस में इनको नीचे भी करवाया गया है और मुझे लगता है शायद आपको ये नंबर तीन के अलावा नंबर पाँच पे खेलते दिखे, इसलिए मैंने इनको यहाँ पे विकेट कीपिंग में रखा है नंबर पाँच पे। कुछ मैचेस में ऊपर आए थे तो मैंने आपको ज़रूर बताया। फोर्टीन मैच में रन इनके दो सौ इकतीस है, हाईएस्ट फोर्टी नाइन, फोर्स इन्होंने ट्वेंटी किए हैं, सिक्सेस इन्होंने वन लगाया है, पच्चीस की एवरेज, स्ट्राइक रेट एटी फोर, थोड़ा स्लो खेलते हैं। ओडीडी में देखोगे तो उल्टा यहाँ पे छः मैच में इनके एक सौ सैंतालीस रन है, हाईएस्ट फिफ्टी टू, एवरेज थर्टी सिक्स है, तो काफ़ी यहाँ पे ओडीआई में भी, ओडीडी में भी अच्छी एवरेज है। अहमद जलील, ये जो है प्लेयर, ये वांता सीसी के लिए जिसका कल मैच हुआ था खेलता था पहले, इसका रिकॉर्ड उतना खास नहीं लगा, सात मैच में केवल छब्बीस रन और सात मैच में पांच विकेटें मिली, ओवर आठ डाल के। काइंड ऑफ ऑलराउंडर का काम करेगा, बॉलिंग भी करता है और बल्लेबाजी भी इसका ना, लेकिन स्ट्राइक रेट बहुत बढ़िया अपने क्लब के लिए और इसको काफ़ी ज़्यादा चौके छक्के मारने के लिए जाना जाता है। पिछले साल के रिकॉर्ड में आपको नहीं दिखेगा, but he is regarded as a hitter, जो कि कुछ ओवर भी डाल सकता है, इसीलिए इसका सिलेक्शन हाई है, आप देख के चलिएगा। नोमन रजा का मैंने आपको बताया था, मुझे कोई रिकॉर्ड मिला नहीं। नोमन खान नाम से एक प्लेयर जरूर मुझे दिखा था, लेकिन वो दूसरी टीम में था और उसका ट्रांसफ़र तो हुआ है, लेकिन क्या ये वही प्लेयर है मैं श्योर नहीं हूँ। जो वो प्लेयर है वो एक स्पिनर है, but I am not sure. मुझे जैसे ही पता लगेगा मैं नीचे जाके कमेंट कर दूंगा और कमेंट में सबसे ऊपर कर दूंगा, आप वहाँ पे चेक कर लीजिएगा, नहीं तो टेलीग्राम पे तो मैं आपको बता ही दूंगा। इसीलिए कह रहा हूँ अट्ठावन हज़ार नौ सौ लोग जुड़ चुके हैं, करीब फिफ्टी नाइन थाउजेंड। देख के जुड़ जाओ cric11 forecast without space search करके। मोहम्मद गवास इनका एक प्लेयर है, ये केज क्रिकेट में इनके लिए ओपनिंग करता था। केज क्रिकेट यानी इंडोर टूर्नामेंट फिनलैंड का बहुत फेमस है और कम खेला था लास्ट ईयर में, दो मैच में इसने दस ओवर डाले थे, तीन विकेटें ली थी और मतलब उतना कुछ खास रिकॉर्ड इसका लगा नहीं। ओडीडी का रिकॉर्ड है ये, ध्यान रखना, ये टी ट्वेंटी का नहीं है, नहीं तो आप कहोगे दो मैच में दस ओवर कैसे डाल दिए टी ट्वेंटी में, तो बिल्कुल ये ओडीडी का रिकॉर्ड है और इतने इनको बल्लेबाजी के भी चांसेस नहीं मिले थे। शहीद गोंडल इनका एक प्लेयर है, राइट हैंड बल्लेबाज है, एफ पी एल दो हज़ार उन्नीस यानी finnish premier league दो हज़ार उन्नीस में ओपनिंग पे आता था। बारह मैच में एक सौ छह रन है, हाईएस्ट इसका छत्तीस है, एवरेज केवल आठ, स्ट्राइक रेट इसका एक सौ सत्रह। मैंने देखा यार ये ओपनर है, इसका रिकॉर्ड इतना खराब है, फिर मैंने वनडे का रिकॉर्ड देखा, वनडे में भी इनका एवरेज फोर्टीन थी, स्ट्राइक रेट वन थर्टी एट। तो मैं सेटिस्फाइड नहीं था यार, क्योंकि यहाँ पे बंदे का टी ट्वेंटी में स्ट्राइक रेट इतना अच्छा नहीं है, वनडे में देखो एक सौ अड़तीस, ठीक है टी ट्वेंटी में भी, पर वनडे में इतना ज़्यादा। फिर मैंने दो हज़ार अठारह का रिकॉर्ड देखा तो वहाँ पर इनका स्टैट्स अच्छे थे, पाँच मैच में एक सौ छब्बीस रन। मे बी इनका लास्ट सीजन अच्छा नहीं है, लेकिन ये अच्छे प्लेयर हैं। करियर एवरेज भी मैंने इनकी देखी पच्चीस से छब्बीस। मेरा कुछ नहीं जाता दोस्त, मैं आपको सिर्फ ये बता के निकल जाता, लेकिन मेरे को पूरा स्टडी करना होता है, ये ओपनर है तो कुछ रीज़न तो होगा, इसलिए मैंने सारा डेटा आपको ओडीडी से लेके दो का भी बताया और टोटल करियर एवरेज भी बता दी, पच्चीस से छब्बीस की है, ठीक प्लेयर है। फैजल शहजाद इनका बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर भैया। क्यों बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर? फोर्टीन मैच में लास्ट सीजन सत्रह विकेटें और most wickets for his team, सबसे ज़्यादा विकेटें निकाल के गया। डेथ में गेंदबाजी भी करता है और साथ साथ रन्स भी हैं एक सौ अच्छी, शायद मेरे हिसाब से थर्ड या फोर्थ हाईएस्ट स्कोरर भी है टीम का, थर्ड प्रोबेबली, तो वो भी देख के चलना। और ओडीडी रिकॉर्ड देखोगे बारह मैच में उन्नीस विकेटें हैं इसकी। टेरिफिक रिकॉर्ड आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का बहुत अच्छा ऑप्शन। पंकज सहारन आपको दिख रहे हैं फैजल के साथ साथ, ये भी बहुत अच्छे हैं। सिंपल बॉलिंग स्टाइल है, आते हैं स्लो सी मीडियम डालते हैं। केज क्रिकेट में भी इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, वहाँ पे कप्तानी भी करी है इन्होंने। और आपको बता दूं बारह मैच में वन हंड्रेड फोर्टीन रन है, ओपनिंग पे आ जाते हैं कभी कभी, ना भी आए तो भी अच्छे हैं, इनको मिस नहीं करोगे। ये दोनों प्लेयर ऐसे हैं जो आपको मिस नहीं करने चाहिए। अगर आप देखोगे रिकॉर्ड अच्छा है, विकटें भी निकाल रहे हैं और थर्ड हाईएस्ट विकेट टेकर थे लास्ट सीजन टीम के लिए। बैटिंग रिकॉर्ड इनका ज़्यादा अच्छा दो हज़ार अठारह में था। नौफल खिलाद राइट आर्म फास्ट बॉलर हैं, बैटिंग ऑलराउंडर हैं ये भी, वन डाउन आते हैं ज़्यादातर और पांच मैच में अस्सी रन है, चौबीस हाईएस्ट है, एवरेज सोलह है, पांच मैच में विकेटें भी दो निकाली हैं। अच्छे प्लेयर हैं, ट्राई कर सकते हो, यूनिक चॉइस बन सकती है आपके लिए क्योंकि कम लोगों ने लिया अभी तक। इनको आपको ऑलराउंडर कैटेगरी से पिक करना होगा। दोस्तों जैसे मैंने ऑर्डर में बताया, ये मैंने आपको कैटेगरी वाइज ही बताया, जैसे ये ऑलराउंडर्स हैं। अब हम बॉलर्स की तरफ जा रहे हैं, आपको चार बॉलर दिखेंगे। पहला जावेद जान जो इनके लिए सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर था, अच्छा बॉलर है, राइट आर्म मीडियम डालता है, इक्कीस मैच में वन सेवेंटी थ्री रन भी हैं इसके, तो काफ़ी हद तक ऑलराउंडर का काम कर रहा है, इसको मिस मत करना। इक्कीस मैच में इक्कीस विकेटें भी हैं। ये टोटल इसका टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है, लेकिन अगर आप देखोगे finnish premier league का लास्ट सीजन फोर्टीन मैच में तेरह विकेटें थी। अत्ती रहमान स्लो मीडियम बॉलर है, थोड़ी सी स्लो डालते हैं लेकिन एक्यूरेसी के लिए जाने जाते हैं, काफ़ी विकेट टू विकेट गेंदबाजी करते हैं। वन ओडीडी में छः मैच में चार विकेटें थी, लास्ट लेस इफेक्टिव थे ओडीडी में, लेकिन हमें मतलब नहीं है, हमें finnish premier league में देखना है जहां ये छः मैच में दस विकेटें निकाल के गए थे। रीज़न था ये पंद्रह सोलह सत्रहवां ऐसे ओवर डालते हैं जहां विकेटें मिल जाती हैं। स्ट्राइक रेट देखोगे तेरह पॉइंट आठ। अच्छा बॉलिंग स्ट्राइक रेट क्या होता है? बॉलिंग स्ट्राइक रेट मतलब हर थर्टीन्थ गेंद पे ये विकेट ले रहे हैं अपनी, तो ये देख के चलिएगा। इरफान यूसुफजाई इनकी टीम के मेरे को जो सबसे मेन स्पिनर लगे और इनफैक्ट यही स्पिनर है इनके पास, छोटे कद के हैं, हाइट छोटी है जिस वजह से इन्हें बाउंस कम मिलता है, बट विकटें काफ़ी निकाली हैं भैया, रिकॉर्ड अच्छा है। आठ मैच में छः विकटें थी लास्ट सीजन, लेकिन टोटल देखोगे इनका टोटल टी ट्वेंटी रिकॉर्ड तेरह मैच में दस विकटें भी हैं, छत्तीस ओवर डाल के, और साथ साथ थोड़े बहुत रन भी हैं, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेते हैं कि वो आपको इनके स्ट्राइक रेट, एवरेज और चौके छक्कों से अंदाज़ा लग जाएगा। उमायर अख्तर एक प्लेयर है इनके, इंडोर टी टेन प्लेयर है, वहाँ पे इन्होंने काफ़ी अच्छा किया था जिस वजह से इनको शामिल किया गया। इनका रिकॉर्ड कुछ खास मेरे को मिला नहीं, टी ट्वेंटी में पाँच मैच में केवल तेरह रन, ओडीडी के रिकॉर्ड में इनका क्या है, नौ मैच में एक सौ सैंतीस run, fifty two not out, strike rate ninety six, fifty एक, तो मतलब ठीक ठाक ही रिकॉर्ड है। ओडी इनका टी टेन का परफॉर्मेंस इंडोर क्रिकेट में अच्छा था, जहां से इनको यहाँ पे सिलेक्ट किया गया है।
सिलेक्शन पे आओगे, आपको विकेट कीपिंग कैटेगरी में जैसे बताया दोनों अच्छे प्लेयर मिलेंगे। पहले तो कितनी राहत की सांस है भैया, कल तो दस दस विकेट कीपर थे, इतना मुश्किल हो रहा था। आज केवल दो विकेट कीपर है, मुझे लगता है इन्होंने बात करी होगी टीम से और उनको कहा होगा शॉर्ट लिस्ट भेजें बारह बारह तेरह तेरह प्लेयर के, और वही आपको दिख रहा है। अगर आप देखोगे ए अब्दुल क्वादिर जो आपको बताया इंटरनेशनल रिकॉर्ड रखते हैं, और एस बड़ार जो लास्ट सीजन इनके हाईएस्ट स्कोरर थे, दोनों ही अच्छी ऑप्शंस है, बट रिकमेंड करूंगा एक ही लेके चलें ताकि हम तीन ऑलराउंडर या एक एक्स्ट्रा बॉलर पिक कर सकें अपनी टीम में। हो सकता है बल्लेबाज भी, क्योंकि बल्लेबाजी सेक्शन में भी कुछ बेहतरीन प्लेयर हैं। अगर आप देखोगे यहाँ पे मैं किसके साथ गया हूँ, एस बराड़ के साथ। आप please international player A Abdul Qadir साथ जा सकते हो, रीज़न बीइंग ये आपको काफ़ी हार्ड हिटिंग करके दे सकता है। प्लस SKK स्ट्रॉन्ग टीम है, अगर विकेट कीपिंग का मौका मिला इसे, जो कि मिलना चाहिए, ये आराम से आपको स्टंपिंग और कैचेस भी ज़्यादा करके दे सकता है। बल्लेबाजी सेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है भैया। आपको सबसे पहले बता दूं हाईएस्ट सिलेक्टेड प्लेयर क्यू सदीके, कभी कभी बॉलिंग भी कर लेता है और इनफैक्ट इसने ओवर डाले ही हैं मोस्ट मैचेस में, जिस वजह से मैं नहीं छोड़ रहा इनको। साथ ही साथ ए जलील हैं, मैंने आपको बताया इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, हार्ड हिटर है, प्लस गेंदबाजी भी कर सकते हैं, जिस वजह से आप इनको बिल्कुल टीम में पिक कर सकते हो, लेकिन मैं अभी के लिए नहीं कर रहा। लास्ट में आपको बताऊंगा एक ऑप्शन, तब देखिएगा। एन कॉलिंस बिल्कुल छोड़ना नहीं है, नेथन कॉलिंस फिनलैंड के कैप्टन है भैया, फिनलैंड के लिए की प्लेयर हैं, तो सोचो वहाँ की लीग में कितने इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बल्लेबाजी के मामले में एक ये प्लेयर है, मतलब मैं आपको कहूँगा कि इस इन लीग्स में बल्लेबाज को कैप्टन करना थोड़ा रिस्की होता है, क्योंकि वो आउट हो गया तो आपका एक मेन की प्लेयर खत्म हो जाएगा। बट नेथन कॉलिंस ऐसा प्लेयर है, he is a trustable player और इसके अच्छे खासे स्कोर हैं। हालांकि ऑफकोर्स आउट तो जल्दी कोई भी हो सकता है, बट नेथन कॉलिंस का बहुत तगड़ा रिकॉर्ड है। एस गोंडल है, मोस्टली आपको ओपनिंग करते दिख जाएंगे। पीटर गलागर है, नंबर तीन पे भी आ सकते हैं, हो सकता है थोड़ा नीचे आ जाए नंबर चार पे, बट रिकॉर्ड बहुत अच्छा है भैया, बिल्कुल कंसिडर कर सकते हो। M Zeeshan Baig very excellent player, अपनी टीम में लेना है जरूर लो। ग्रैंड लीग की बेहतरीन सिलेक्शन, केवल आठ परसेंट चॉइस है, मैंने आपको रिकॉर्ड दिखाया था, अच्छे स्कोरर हैं उनके। क्रेडिट पे जाके आपको ध्यान नहीं रहेगा, लेकिन मैंने आपको बताया था सेकंड हाईएस्ट स्कोरर है और एक मैच में बॉलिंग भी करी थी। इनको ट्राई करना है, बिल्कुल कर सकते हो, बहुत अच्छी डिफरेंशियल चॉइस। एम गवास और एन रज़ा है, इनका मुझे कुछ खास रिकॉर्ड लगा नहीं। एन रज़ा का मेरे को जैसे ही मिलता है मैं आपको अपडेट करूंगा नीचे कमेंट में या टेलीग्राम में, ध्यान रख के चलिएगा, तो चेक कर लेना दोनों चीज़ें। ऑलराउंडर सेक्शन, ऑलराउंडर सेक्शन में आपको काफ़ी प्लेयर्स मिलेंगे दोस्त, तीन तो आपको लेके चलने ही हैं। पहला जो आपको लेके जाना है एफ शहजाद, टीम का highest wicket taker plus I think second या third highest scorer, he has been contributing phenomenally, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। जे गुडविन ठीक प्लेयर हैं, बिल्कुल सिलेक्ट कर सकते हो, पर मैं आपको बाद में बताऊंगा, उससे पहले जो मुझे लेने हैं पी सहारन है। ये तो मैं दो प्लेयर इनके लेके जाने ही वाला हूँ GHG के लिए, इनसे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कोई दोनों में से इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी अगर आपको लगता है GHG जीतती है, अपसेट करती है SKK को, हो सकता है भैया आईपीएल में भी आप देखते हो आठ रैंक की टीम नंबर एक को हरा सकती है ना, तो इसमें भी हरा सकती है।
बट यही दोनों प्लेयर हैं जो सबसे ज़्यादा की हैं इनके लिए, इनको बिल्कुल नहीं छोड़ना। फिर आप पास इन चार में से एक या दो पिक करने की चॉइस आती है। डिफरेंशियल चॉइसेस बता दूं तो रशीद और खलीद दोनों अच्छी डिफरेंशियल चॉइस है। भैया त्यागराज का लास्ट टाइम का रिकॉर्ड खास नहीं है, मैंने आपको बताया क्लब क्रिकेट में बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, प्रोबेबली इस बार आपको ओवर करते देख सकते हैं स्पिन से। तो इस सेक्शन पे हम बाद में आएंगे, पहले बॉलिंग में तो क्लियर कट आपके लिए सिलेक्शन है। जे जान, आर वकास, एन शाह, ये दोनों फास्ट बॉलर है, मैंने आपको बताया लंबे कद के बॉलर हैं और विकेट निकालते हैं और डेथ में भी गेंदबाजी कर सकते हैं। साथ ही साथ जे जान भी काफ़ी अच्छे फास्ट बॉलर हैं, तीनों कंट्रीब्यूट कर सकते हैं बहुत अच्छा गेंदबाजी से। जे जान तो बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे देखेंगे आई यूसुफजाई है, इनका सिलेक्शन केवल नौ परसेंट, इनको भी पिक कर सकते हो। अत्ती रहमान से मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छे होंगे क्योंकि यार स्पिनर्स ना विकटें निकाल रहे हैं, तो आई यूसुफजई चाहे छोटे कद के हैं विकटें निकाल के आपको दे सकते हैं और पूरे चार ओवर कर ही रहे हैं मोस्टली। इनको भी पिक कर सकते हो, इनको भी पिक कर सकते हो। विजय रत्नम खेलते हैं, इनको भी कर सकते हो। यू अख्तर का मुझे उतना खास रिकॉर्ड लगा नहीं है, मेरे हिसाब से इनको बल्लेबाजी सेक्शन में गिवन होना चाहिए था। बाकी आर्मिटेज की बात करूं तो ये आपको बताया कोच भी हो सकते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, फिनलैंड टीम के कोच कह रहा हूँ, तो सोचो यहाँ पे कितना अच्छा कर सकते हैं। हालांकि मैं श्योर नहीं हूँ क्योंकि उनका नाम भी एंड्रयू आर्मिटेज है और इसका नाम भी एंड्रयू आर्मिटेज है, आप चेक कर सकते हो खुद। बाकी आपको बता दूँ ये तीन प्लेयर आपको लेके ही जाने हैं। ये आपने देख ली मेरी बेस टीम बन गई, इस बेस को तो आपको लेना है, ऊपर के दो प्लेयर आप चूज़ कर सकते हो। ऊपर के दो प्लेयर्स में आपको कौन मैं बताऊंगा, मेरे को जो अच्छे लगे थे, मेरे को लगे थे रशीद। रशीद क्यों अच्छे लगे थे, इनका काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड लगा, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों से कर सकते हैं कॉन्ट्रीब्यूट, जिस वजह से मैं इनको पिक कर रहा हूँ। आप चाहो गुडविन और थियागरोज थियागो राजा में से कोई एक ले सकते हो। देखो सिलेक्शन की बात है, कल जैसे वर्षा का सिलेक्शन बहुत हाई था और वो तीन विकेट निकाल के गया, डिस्पाइट दूसरे प्लेयर का रिकॉर्ड बेटर। अगर आपने बल्लेबाजी भी देखी हो दूसरे ने ज़्यादा अच्छी करी थी, तो वो थोड़ा लक पे आ सकता है आखिरी player. There are many good options जो मैं लेने वाला हूँ, मैं कुछ डिफरेंट करने वाला हूँ। मैं यहाँ पे जाऊँगा आई यूसुफजाई के साथ। आई यूसुफजाई क्यों? क्योंकि स्पिनर हैं, विकटें निकाल सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है आपको लेने हैं तो आप सातवां प्लेयर भी यहाँ से ले सकते हो SKK से। अब तो आप विकेट कीपर भी चेंज कर पाओगे, आपको इंटरनेशनल वाले प्लेयर लेने हैं, यानी कि यहाँ पे आपको जो ए अब्दुल क्वादर दिख रहे हैं वो भी ले सकते हो। बस एस बडार हाईएस्ट स्कोरर था जिस वजह से मैंने पिक किया है। तो दोस्तों कुछ मेरी ऐसी टीम आपको देखने को मिल रही है, हाई चांस अगर कोई भी चेंज होता है मैं आपको पक्का पक्का टेलीग्राम पे बता दूंगा, क्योंकि क्या है कि मैं अभी बहुत सारी रिसर्च करने वाला हूँ। मैंने बहुत हाईलाइट्स देख ली हैं, लेकिन कुछ प्लेयर्स की रहती हैं जो मैं देखूंगा। मैंने आपको बताया ना ये लंबे कद के बॉलर हैं, इनको आप देख सकते हैं, देख लेना खुद अपने आप आज मैच में। और लंबे कद के अलावा पी मैंने किसका बताया था, आई यूसुफजाई छोटे कद के प्लेयर है, तो ये सब देख कर ही बता रहा हूँ, ऐसे नहीं बता रहा। स्लो कौन डालता है क्या डालता है सब बताया। Captaincy vice captaincy picks, number one captaincy pick आपके लिए रहेगी एफ शहजाद। रीजन बीइंग चाहे वीक टीम में हो आज, लेकिन कंट्रीब्यूशन इसका पूरा है बल्लेबाजी और गेंदबाजी से। Highest wicket taker for team, second third highest scorer for the team. P Saharan बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकता है वाइस कैप्टनसी के लिए। स्ट्रॉन्ग टीम से जाना है, नेथन कॉलिंस है। A Rashid can be very good differential choice, differential बहुत अच्छा क्योंकि सिर्फ फोर्टीन परसेंट है और कुछ चांसेस हैं कि मैं इनको भी वाइस कैप्टन कर सकता हूं। तो मेरी फाइनल टीम टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगी।
बाकी ये टेलीग्राम का आपको दिख रहा है, लाइक आज मैंने नहीं मांगा आपसे, बाकी आपकी अपनी मर्जी है। यहाँ पे आपको ज्वाइन कर लेना है cric11forecast without space search करके।